सपारास्ट्य अध्यक्ष अखिलेश यादव ने एक बार फिर से किया है पोस्ट 46 में 56 का दावा करने वाले अपने लोग बैठाएं है हास्य अपद अपुस्ट दावा करने वाले अपने लोग बिठाएं हैं कहते नजर आए हैं ये लोग सभी प्रमुख पदो पर अपने लोग बैठाएं हुए हैं जियां कहीं न कहीं अखिलेश यादव ने पोस्ट करते हुए बीजेपी पर तंच कसा है कहते नज़र आए हैं सपाद्यक्ष की सभी प्रमुफ पदों पर अपने लोग बिठा रखे हैं क्या वो औरों को इन पदों के लिए योग नहीं समझते या फिर किसी को विश्वास योग नहीं समझते बता दे अखिलेश यादव ने किया है ट्वीट भाजबा अंदरूनी अविश्वास का शिकार है अखिलेश यादव अपनी पोस्ट में कहते नज़र आए जोला चाप डॉक्टर का आतंक दिखाए जियां एटा से इस वक्की बड़ी ख़बर आपको बता दे कि पीटने के बाद स्वास्त विबाग की टीम को बंदफ बनेया बता दे डिप्टी सीएमों के साभी दमंगों ने बताजे स्वास्त विभाग की टीम को पीटा गया है दबंग जोला छाप डॉक्टर के आगे स्वास्त मैं कमा जैसे नत्मस्तत हो गया है बताजे पिट्टे के बाद स्वास्त विभाग की टीम को बंदग बनाया गया है डिप्टी सीमो के साथ भी दबंगों ने बस सलूकी की है मौके पर पहुँचे पुलिस ने टीम को छुड़ाया है स्वक्की बड़ी खबर एटा से आपको बता दे जहाँ पर जोला चाप डॉक्टर का आतंक देखनों के मिला स्वास्त विभाग की टीम को पीटा है दबंग जोला चाप डॉक्टर के आगे स्वास्तु मेकमा नत मस्तक्स हुआ पीटने के बाद स्वास्तु विभाग की टीम को बंदग भी बनाया है जिया बता दे बदमाशों का ये कारणामा सामने आया जाडिप्टी सीमो के साथ भी दबंगों ने बदसलूकी किये इस कबर पर अधिक जानकारी के साथ उमेश पार्टी एटा से हमारे साथ जुड़ गये सीमो सर जिस तरह से यहां पर स्वास्तु विभाग की टीम को पीटते हुए नजराए दबंगों की यहां पर दबंगई किस तरह से सामने आ रही है क्या कुछ कहना चाहेंगे इस पर इस तरह से जोड़ाचापद्र दॉक्तर वहां पर आत चिंदा रही है आपैज सिनली के ला रही है तो अधे आंकर देखिक पहले इनका आस्पार तीज कर लिया गयदा उनको नोगिं दिया था उसके बाद में सिर्थ होना शिकायद साफ परी इनोंने बगल में पर चालू कर लिए अदमी पीजिनी तो संबन्द में एककल हमने थीम डेजिए दिए लिए अप्टाई मोजली नेज़ने दिए कि पुना चेंग कराया जाए तो हमने उसको जैक कराया जाए जब हमादर पर दिए ऑक एक सठर में बंद कर दी और इस तरह से जो है काफी पस्तरूपी तो कि तरी ये जो दबंग की गई है अदिकारियों के साथ में क्या इन दबंगों के खिलाफ क्या कुछ कारवाई हुई है या कोई गिराफतारी अभी तक इन में से हुई जी उमेश तिरपाटी जी बहुत दनेवाद आपका इस खबर पर हमारे साथ जूले के लिए जी अब बता दे दबंगों की दबंगई देखने को मिली है एटा में जहां पर जोला चाप डॉक्टर का आतंग देखने को मिला है स्वास्तु विभाग की टीम को पीटा है और दबंगई का ये वीडियो वाइरल भी हो रहा है जो की प्राइम टीवी के माध्यम से आप टीवी स्क्रीन पर देख पार है दबंग जोला चाप डॉक्टर के आगे स्वास्तु महकमा यहां पे नत मस्तथ जैसे नजर आ रहा है पीटने के बाद बता दे स्वास्तु विभाग की टीम को इन लोगों ने बंदग भी बनाया बता दे डिप्टी सीमो के साथ भी बस सलूकी की गई है और मौके पर पहुची पुलिस ने टीम को छुडवाया है और आगे कारवाई में जूड गई है बता दे खबर एटा से आपको बता रहे हैं जहां पर जोला चाप डॉक्टर्स का आतंग देखने को मिला बता दे जोला चाप डॉक्टर्स की जब टीम जाज करने पहुची तो उनके साथ भी इन दबंगों ने मार पीट की और बंधग बनाया बता दे पीटने के बाद स्वास्विभाग की टीम को इन लोगों ने बंधग भी बनाया मौके पर पहुची पुलिस ने इन दबंगों के जाल से उन्हें छुड़वाया और अब आगे जाज में जुड़ गई है बता दे एटा से इस वक्षी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां पर जोला चाप डॉक्टर्स का आतंग देखनों को मिला रहे स्वास्तु विभाग की टीम को इन दबंगों ने पीटा है पीटने के साथ ही उन्हें बंदग बनाया दबंग जोला चाप डॉक्टर के आगे स्वास्तु मैं कमा नत्मस्तत सा नजर आया बता दे फीटने के बाद स्वास विभाग की टीम को बंदख बनाया है और इसकी सूचना जब पुलिस को हुई तो पुलिस ने जाकर टीम को इन दबंगों के जाल से छुड़ाया है और आगे जाज में जुट गई है बता दे एटा से इस वक्त की एहम और बड़ी खबर आपको बता रहें जहां पर जोलच आप डॉक्टर्स का आतंग देखने को मिला जिया इस वक्त की बड़ी कबर संबा स्यारी जहां पर डीम की आदेशों का उलंगन करते हुए उनके ही अधिकारी नजर आए है विकासकारीों का जायजा लेने पहुचे थे यह टीम लेकिन नाश्टा करके वापस लोटी और इस नाश्टा करने का पोटो अब वाइरल हो रहा है बता दे अधिकारीों ने ग्राम प्रधान के साथ मिलकर उल्टा शिकायत करता को हड़का दिया है और ग्राम प्रधान के घर नाश्टा करते दिखे हैं ग्रामीड को डीम से शिकायत करना जैसे महगा पड़ गिया है बता दे पवासा विकास खांड के गव मुझफर पूर का ये मामला सामने आया जहां संबल की एक एहम और बड़ी खबर आपको बता दे जहां पर डीम के आदेशों की यहां पर धज्या उडाते अधिकारी दिखे हैं विकास कारियों का जाइजा लेने पहुँचे थे लेकिन ग्राम परधान के घर नाश्ता करते नजार आए और अब ये फोटो खूब वाइरल हुड़ा पतादे अधिकारियों ने ग्राम परधान के साथ मिलकर शिकायत करता को हड़काया और वापस आ गए वहीं इस बात का ग्रामीडों ने पूर्जोर विरोध किया है और अब इस बात का जो सामने आया है फोटो वो हम आपको टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं नाश्ता करते होगे अधिकारी ग्राम परधान के घर पर देखे जा सकते हैं इस फोटो में बता दे संबल्क से ये एहम खबर आपको बता रहे हैं जहाँ पर डीएम के आदेशों का पालन नहीं कर रहे हैं अधिकारी और उल्टा नाश्ता करते नजर आए हैं बता दे नाश्ता करने का फोटो सोशल मीडिया पर अब खूब वाइरल हो रहा है शिकायत करता को ही उल्टा इन अधिकारियों ने हड़का कर रख दिया है बता दे ड्रामीड को डीएम से शिकायत करना महंगा पड़ा है पवासा विकासखंड के गाउ मुझफर पुरकमाग अलिगर्ड में महिला अधिवक्ता की हत्या के विरोध में लगातार धर्ना परदर्शन किया जा रहा था बता दे हत्या के विरोध में अधिवक्ताओं का परदर्शन किया जा रहा है जिएँ एक महीला वकील के साथ में गृत कार किया गया उसकी हत्या कर दी गई अधिवक्ताओं ने जिला नियायले के बाहर अपनी सहयोगी को इंसाफ दिलाने के लिए प्रदर्शन करना शुरू कर दिया है महिला अधिवक्ताओं ने पुलिस को दी है चुनोती आरोपियों के घरों पर बुल्डोजर की मांग कर रहे हैं ये अधिवक्ता अलिगड के थाना सिविल लाइन इलाके का मामला बता दे महिला अधिवक्ता की हत्या के विरोध में सहयोगी अधिवक्ता अब प्रदर्शन पर उतरवाए हैं बता दे हत्या के विरोध में अधिवक्ताओं का पुर्जोर विरोध पुर्जोर प्रदर्शन वो चल रहा है अधिवक्ताओं ने जिला नियायाले के बाहर ये प्रदेशन करना शुरू कर दिया है जिसकी तस्वीरे आप देख पारे मैला अधिवक्ताओं ने पुलिस को दी है चूडिया और बता दे इस तरह से वो पुलिस को चुनोती देते नजर आए हैं उनका ये कहना है कि आरोपि खबर इस वक्ति आपको बता दे महिला अधिवक्ता की हत्या के विरोध में सहीयोगी अधिवक्ता कर रहे हैं प्रदेशन अधिवक्ताओं ने जिला नियायाले के बाहर प्रदशन करना शुरू कर दिया है इन प्रदशन कारियों की ये मांगे हैं कि उनकी सहयोगी वकील जिसकी हत्या कर दी गई है निर्मम हत्या कह सकते हैं क्यूंकि पहले महीला का भरण और उसके बाद शब का इस तरह से पानी में मिलना एक आशंका को जताता है सोची समझी साज़िश को जताता है बस इसी के विरोध में और अपनी सहयोगी अधिवक्ता को इंसाफ दिलाने के विरोद में ये सब ही वकील उतराए हैं प्रदर्शन की आग में जिया बता दे हत्या के विरोध में अधिवक्ताओं का प्रदेशन शुरू हो किया है अलीगड की खबर आपको बता रहे है अधिवक्ताओं ने जिला नियायाले के बाहर शुरू कर दिया है प्रदेशन महिला अधिवक्ताओं ने वही पुलिस को चूडियां दी है और चुनौती दी है कि आरोपियों के घरों पर अगर बुल्डोजर नहीं चला तो ऐसे ही प्रोजेशन करते रहेंगे अलिगर के थाना सिविल लाइन इलाके का मामला बता अधिवक्ता की हत्या के विरोध में सैयोगी कर रहे हैं प्रोजेशन और इंसाफ की गुहार लगा रहे हैं सरकार से बता अधिवक्ताओं का प्रोजेशन जारिये बाइक सवार युवक पर गुलदार ने किया हमला बिजनौर से इस वक्त की खबर आपको बता रहे गुलदार के हमले से युवक और महीला घायल हो गए दोनों घायलों को अस्पताल में कराया गया है भरती गुलदार के हमले से ग्रामीरों में दहशत का महले बता दे जगा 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 जिस तरह से जंगली जानवरों से लोग परिशान है और अब ये एक नया मामला सामने आता हुआ था आना नजीबाबाद छेतर के गाउं गुल्डा सराय का मामला करंड की चपेट में आने से युवक की मौत हो गई है अंबिकापूर से खबर आपको बता रहे अस्पताल पहुचते ही युवक ने तोड़ दिया है दम दरिमा धाना छेतर के ग्राम नवा नगर का मामला सुप्रीम कोट से संदीब घोश का जटका संदीब घोश की याची का सुप्रीम कोट से खारिज कर दी गई है जिया संदीब घोश को सुप्रीम कोट से ये बड़ा जटका लगते हुए पूर्वु प्रिंसिपल ने सुप्रीम कोर्ट में दी थी याचिका पक्षि नहीं सुनने का लगाया थारू सुप्रीम कोर्ट से संदीब गोश को बड़ा जटका लगता हुआ जिया बता दे संदीब गोश की याचिका सुप्रीम कोर्ट से खारीच कर दी गई